हेलो स्टूडेंज आज हम शिक्षा निदेशाले की तरफ से दी जाने वाली वाक्षीट 19 को करेंगे जो की 6 तू 8 क्लास के लिए है और यहाँ पे स्टूडेंट आप अपना नाम लिखेंगे यहाँ पे अपने अध्यापक का नाम लिखेंगे और यह कब की वाक्षीट है 27 त पांstill 50 मिटर की दूरी पर बने पारक में सैर करने जाते हैं तो वहां एक किलोमीटर लंब और पांसो मिटर चोड़ेंगे रस्ते पर एक चकर लगाते हैं फिर अपने मित्रों के साथ पराणाम करते हैं और लोडते हुए नियम से 1 kg ग्राम पपीता और 2 लिटर दूद और 250 ग्राम पनीर लाते हैं तो यहाँ पे एक स्टोडी दी गई है दाधा जी बताया गया किवह 50 मेटर दूरी पारक पे जाते हैं एक किलो मिटर और 500 मिटर के रस्ते पर एक चकर लगाते हैं तो हम देखते हैं इसके कोशिं अंसर कि कोशिं में वो क्या कह रहा है तो सबसे पहले देखिए पारक में इसकि पारक से बाद एक किलो मिटिर वो क्या करते हैं लंब रस्ते पर चलते हैं. जब हजार मिंटर होते हैं, तो वो ख खहले होते हैं तो वो क्या होता है, एक खिलो मिटर चलते हैं, चोड़े रस्ते पर कोई ऐसे तो नहीं चलेगा वो तो सीधा ही जाएगा तो उन्होंने कितना रस्ता तैकिया दादा जी ने अभी जाने के लिए एक किलो मिटर और हम जो यूनिट है मातरक है वो किसमे यूज कर रहे हैं मिटर में तो हम क्या करेंगे इस एक किलो मिटर को क्या कर देंगे एक किलो मिटर को किसमें कनवर्ट कर देंगे हजार मिटर में किसमें कनवर्ट कर देंगे हजार मिटर में यह समझ में आया अब दादा जी एक पहले इस तरफ गए है अब वापस भी आएंगे उससे चलकर तो क्या होगा 1000 किलोमेटर फिर हो जाएगा क्योंकि 1000 मिटर हो गया क्योंकि एक किलोमेटर वो गए है तो अपने घर की तरफ वापस लोटेंगे भी ना 1,000 meters, फिर फिर व अपने घर पारक से घर की तरफ जाएंगे, अब क्या hosts क्परा के म्यां 1991 पहले क्ववर, फिर 50 meters आपको सब समझ में आजा हूँ बच्चे पहले हैं tomar aak फिर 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 50 meters आपको सब समझ में आ रहा हैWhen है सब घर से सबह कि तरफ अगर हम घर से पारक की तरफ तो पारक से वापस धर की तरफ भी आएंगे ना तो उन्होंने कहा है कि कितनी दूरी तया करने है तो पूरा रस्ता हम देखेंगे तो अब हम इसे जोडते हैं कितना आएगा 0, 5 और 5 क्या हो जाएगे, 10 हो जाएगे 1 यहाँ पर क्या आजाएगा कैरी आजाएगा तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 1 और 1 और 1 दो तो टोटल कितना रस्ता चले है वो 2100 मिटर कितना चले है टोटल 2100 मिटर तो यहाँ पर यह हमारा फर्स्ट कोशन समझ आ गया बच्चे आपको अब हम नेक्स कोशन करते है प्रती दिन पपीते और पनीर का कुल कितना वजन उठाया है दादा जी कितना वजन उठाते है तो अब यहाँ पर फिर हम बात करते हैं जब हम बात करते हैं ग्राम की और हम किसकी बात करते हैं यहाँ पर किल्लो ग्राम की तो यहाँ पर किसकी बात हो रही है ग्राम और किलो ग्राम की तो जब हजार ग्राम मिलते हैं जब कितने मिलते हैं हजार ग्राम मिलते हैं तो क्या हो जाता है वो एक किलो ग्राम वो कितना हो जाता है एक किलो ग्राम मेरी बास समझ मैं जब हजार ग्राम मिलते हैं तो हजार ग्राम मिलते हैं तो उसको क्या कहते है अगर आप से कोई पूछे किस ग्राम कितने है तो ज्गा हो ईंक कितने हैं 1,000 होजार को कोशन पढ प्रते दिन पनीध पपीति और पनीध का कुल कितना वजन उठा एंक दिन dh हैं कितम वजन आपता है 10v14 लाप जो किसमें चेंऻ करेंगे हैं ग्राम में तो पनीर कितना हो गया озण ग्राम उसकी बाद वह पुछता है कि पनीर कितना हमें 250 ग्राम तो अब हम्म को जोड़ देते हैं क्योंकि उन्हों पूछा ए लागा तो हम जोड़ देंगे तो कितना आएगा, हम देखते हैं कितना आया, 1250 ग्राम, क्या आएगा, 1250 ग्राम, यह समझ में आया आप लोगों को, कि टोटल उन्होंने कितना वजन उठाया है, तो कितना आजाएगा, 1250 ग्राम, अब हम next question करते हैं, students, देखिए, इसमें क्या दिया अपरोक्त वर्णन में मापने की कौन-कौन इकाया यूज की गए हैं, यहाँ पर आपने देखा कि अलग-अलग इकाई यूज की गई थी, एक तो क्या यूज किया गया था? heter एक क्या यूज किया गया था? meter, और meter से बड़ा क्या होता है armor. यह भी यूज किया दिया है, hereafter किलो मिटर भी यूज किया गया था उसके बाद में तो फर्स्ट क्या आया यहाँ पर उन्होंने क्या यूज किया मिटर ठीक है उसके बाद क्या यूज किया किलो मिटर किलो मिटर उसके बाद क्या यूज किया गया था यहाँ पर ग्राम हमने देखा था कि ग्राम और किलो ग्राम हमने अभी ये किया है क्या यूज किया गया है ग्राम और किलो ग्राम उसके अलावा एक और यहां पर यूज किया गया है लिटर दूर किसमे आया था लिटर में ठीक है तो अब मैं फिर बता देते हूं कि एक मिटर सोरी हजार मिटर क सबक sue मिली लिटर की लिटर तो यह तीना सेंटीमिटर हो जाएंगे या क्या हो जाएगा मिली लिटर हो जाएगा ठीक है तो आप भो भी लिख दीजिए अब नेक्स्ट कोशन क्या है क्या प्रती दिन सेर सिफ दादाजी को करने चाहिए तो आप बताइए नहीं सेर हम सब को करने चाहिए क्योंकि सेर करने से हमारा ठीक रहता है, तो स्टूडेंट इसी के साथ हमारी वर्क्षिट कम्प्लीट होती है, अपनी वर्क्षिट को कम्प्लीट करके अपनी टीचर से चेक करवाईए, और मेरा चैनल प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेर कीजिए, थैंक यू,